अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज हमने डिस्कस करना है 1429 कोड का पास्ट पेपर, 1429 कोड बिजनेस मैथ का Past Paper Spring 2024, उसका आज हमने आगाज़ करना है। इंशाल्लाह आपको एक एक क्वेश्चन करके इसका Solution मिलेगा। एक एक क्वेश्चन की वीडियो बनाऊंगा ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो और डिटेल के साथ आप लोगों को समझा सकूं। तो क्वेश्चन नंबर वन हमारे पास है स्प्रिंग 2024 का जो पास्ट पेपर है उसका क्वेश्चन नंबर वन है। उसमें दिया हुआ है एन अर्न, एक बैग है, ठीक है, एक थैला कह ले, कंटेन फाइव वाइट बॉल्स, पांच जना वो वाइट बॉल्स हैं, एंड थ्री ब्लैक बॉल्स, और उसमें तीन ब्लैक बॉल्स हैं, ठीक है। Two balls are drawn random, दो बॉल्स को हमने सेलेक्ट करना है विदाउट रिप्लेसमेंट, विदाउट रिप्लेसमेंट हमने टू बॉल्स को सिलेक्ट करना है इनमें से। बॉल्स कौन कौन सी हैं? फाइव वाइट बॉल्स हैं, थ्री ब्लैक बॉल्स हैं, और इसमें से हमने दो बॉल्स को हमने सिलेक्ट करना है विदाउट रिप्लेसमेंट। अब विदाउट रिप्लेसमेंट का मतलब क्या है कि एक दफ़ा हमने जो बॉल निकाल ली है ना उसको वापस नहीं रखना, उसको वापस नहीं रखना, ठीक है, ये बात याद रखना है। आगे वो कहता है कि X denotes the number of white balls. ये एक्स क्या है? एक्स वो बॉल्स हैं जो हमने सेलेक्ट करनी है, निकालनी है। White ball, then find the probability of X. ये जो एक्स है ना, ये एक्स डिनोट करता है कि हमने वाइट बॉल्स को बाहर निकालना है, जो हमने ड्रा करनी है ना, निकालनी है, ठीक है। तो वो कौन सी बॉल्स निकालनी है? वो यहाँ पे वाइट बॉल्स ड्रा करनी है। ये एक्स डिनोट कर रहे हैं, याद रखना है, एक्स डिनोट करता है कि हमने कौन सी बॉल्स को बाहर निकालना है, ड्रा करना है, ठीक है। तो यहाँ पे वाइट बॉल्स हैं, तो वाइट बॉल्स को हमने बैग में से या अर्न में से बाहर निकालना है, ठीक है, ओके। तो उसके बाद देन वो कहता है कि then find the probability of X, तो एक्स की प्रोबेबिलिटी आप फाइंड आउट करें क्या होगी, तो वो हमने निकालनी है। तो यहाँ पे इंशाल्लाह आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ आएगी, फार्मूला भी अच्छे तरीके से आपको समझ आएगा, डिटेल से आप लोगों को समझाने की कोशिश करूंगा। देखिए, सबसे पहले तो आपने यहाँ पे बताना है कि व्हाइट बॉल्स कितनी हैं, पांच हैं। ब्लैक बॉल्स कितनी हैं, तीन हैं। टोटल बॉल्स कितनी हैं, आठ हैं। उसके बाद आप लोगों ने बताना है कि हमने कितनी बॉल्स ड्रा करनी है, कितनी बॉल्स ड्रा करनी है, टू बॉल्स ड्रा करनी है ना। तो सबसे पहले आप यहां पे x equal to zero one two, x represent करता है कि हमने कितनी बॉल्स निकालनी है और कौन सी निकालनी है, ठीक है। उसने खुद बता दिया कि हमने दो बॉल्स ड्रा करनी है, वो एक्स है, लेकिन कौन सी करनी है, व्हाइट बॉल्स करनी है। तो व्हाइट बॉल्स हमने ड्रा करनी है, कितनी करनी है, दो करनी है। तो जीरो से जीरो वन टू, जीरो से स्टार्ट करना आप लोगों ने हमेशा याद रखना है, ठीक है। इस बात को आप लोगों ने याद रखना है, जीरो से स्टार्ट करना है आप लोगों ने, ओके। तो उसके बाद हमने फार्मूला लगाना है।
ये फार्मूला नीचे दिया हुआ है five C X multiply three C two divided by eight C two. अब ये कैसे फार्मूला बना है आप लोगों को कैसे पता चलेगा? अगर इस तरह का क्वेश्चन आ जाए तो आप लोगों ने इस ये फार्मूला कैसे बनाना है, आप लोगों ने इस पॉइंट को समझना है, इस स्टेप को समझना है, थोड़ा सा फोकस होकर रहिएगा, इंशाल्लाह आप लोगों को समझ आ जाएगी, ठीक है। ओके, तो फार्मूला आप लोगों ने यहाँ पे केयरफुली समझना है, कोई मुश्किल नहीं है, आसान सा फार्मूला है। सबसे पहले तो आप लोगों ने देखना यह है कि एक्स किसको रिप्रेजेंट करता है, एक्स किसको रिप्रेजेंट करता है, ये आपने यहाँ पे पहली बात नोट कर लेनी है। देखिए यहाँ पे जो एक्स है ना वो डिनोट करता है, रिप्रेजेंट करता है व्हाइट बॉल्स को। किसको? व्हाइट बॉल्स को। तो यहाँ पे एक चीज आप लोगों ने नोट कर लेनी है कि एक्स जिसको डिनोट करेगा, रिप्रेजेंट करेगा, वो आपने पहले लिखना है। मतलब कि एक्स रिप्रेजेंट कर रहा है व्हाइट बॉल्स को, तो व्हाइट बॉल्स कितनी है? व्हाइट बॉल्स फाइव है, तो आप यहां पे पहले आप लिखेंगे फाइव, उसके बाद सी लगाएंगे, सी के बाद यहां पे आप एक्स लगाएंगे। याद रखना है एक्स किसके साथ लगाना है, एक्स उसी के साथ लगाना है जिसको ये रिप्रेजेंट कर रहा है। एक्स किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? व्हाइट बॉल्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो लिहाजा हम यहां पे एक्स जो ना वो हम व्हाइट बॉल्स के साथ लगाएंगे, क्योंकि व्हाइट बॉल्स हमारे पास पांच हैं, तो लिहाजा हम सी से पहले पांच लिखेंगे और सी के बाद हम एक्स लिखेंगे। ओके, उम्मीद है कि आप लोगों को इस बात की समझ आ गई होगी। अब उसके बाद रह, रह जाती है ब्लैक बॉल्स। व्हाइट बॉल तो हमारी हो गई है, अब रह गया ब्लैक बॉल। तो ब्लैक बॉल कितनी है? तीन है, तो वो तीन यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे ये टू क्यों आया है? क्योंकि हमने टोटल बॉल्स दो सिलेक्ट करनी है, टू बॉल्स हमने सिलेक्ट करनी है, इसलिए आप यहाँ पे टू लगाएंगे। जितनी बॉल्स आपसे कही जाएंगी कि सिलेक्ट करनी है उतना ही आपने यहाँ पे लगाना है, टू। उसके बाद यहाँ पे मैंने बताया कि टोटल कितनी बॉल्स हैं, एट हैं, तो जो टोटल बॉल्स होंगी वो नीचे आएगा एट सी, और आगे जो हमने सिलेक्ट करनी है वो आगे आ जाएगा टू, एट सी टू। ठीक है, मैं दोबारा इस बात को रिपीट करूंगा कि आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ आ जाए, कोई मुश्किल नहीं है। आप लोगों ने करना क्या है, सबसे पहले एक्स किसको रिप्रेजेंट करता है वो आपने लिखना है। एक्स यहाँ पे व्हाइट बॉल को रिप्रेजेंट कर रहा है तो यहाँ पे फाइव आ जाएगा क्योंकि व्हाइट बॉल्स फाइव है। उसके बाद एक्स भी इसी के साथ आएगा, फाइव सी एक्स आप इसको लिखेंगे मल्टीप्लाई। फिर उसके बाद ब्लैक बॉल कितनी है, तीन है, तो वो तीन बॉल्स आप यहाँ पे लिखेंगे थ्री, और जितनी हमने सेलेक्ट करनी है, दो बॉल हमने सेलेक्ट करनी है तो वो यहाँ पे टू आ जाएगा। इस तरह का कोई भी क्वेश्चन आ सकता है, आप लोग इस तरीके से कर सकते हैं, कोई मुश्किल काम ही नहीं है। ठीक है, उसके बाद टोटल बॉल्स आप नीचे लिखेंगे, टोटल बॉल्स एट हैं, और उसके बाद सी लगाएंगे, सी के बाद आप यहाँ पे जितनी बॉल हमने सेलेक्ट करनी है वो आप नीचे लगाएंगे सी टू। ठीक है, ओके, उम्मीद है कि आप लोगों को इस बात की समझ आ गई होगी, ठीक है। अब आपने इसको सिंप्लीफाई करना है। अब आप लोगों का काम ये, अगर आप लोग मैथ में वीक हैं तो आप लोगों के पास साइंटिफिक कैलकुलेटर होना चाहिए, जो मैट्रिक लेवल पे यूज़ करते हैं, अ, स्कूलों में अलाउ होता है, तो आप लोगों को भी अलाउ है, आप एग्ज़ाम में कैलकुलेटर ले जा सकते हैं। लिहाजा आप अपने कैलकुलेटर ले लें ताकि आप लोगों को इस तरह के क्वेश्चन या मजीद जो बाकी क्वेश्चन हैं वहाँ पे आप कैलकुलेशन में आप लोगों को आसानी हो जाए। बगैर कैलकुलेशन के भी इसको कर सकते हैं, लेकिन बजाय इसके कि आप लोग उस मेथड पे जाएं, आप लोग कैलकुलेटर का इस्तेमाल करें और आप लोगों के लिए आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो कैलकुलेटर की मदद से आपने इसको हल करना है। फाइव सी एक्स, अब x की जगह पे क्या आएगा? x की जगह पे हमने तीन वैल्यूज लेनी है, 0 1 एंड 2। क्या हर क्वेश्चन में यही लेनी है? नहीं। यहां पे देखिए, याद रखना आप लोगों ने, क्योंकि हमने दो बॉल सेलेक्ट करनी है तो आपने 2 तक लगाना है, 0 1 2। अगर आपसे कहा जाए कि 3 बॉल सेलेक्ट करें तो फिर आप 0 1 2 3 करेंगे। अगर आपसे कहा जाए कि 4 बॉल सेलेक्ट करें तो 0 1 2 3 4 तक जाएंगे। तो ये बात आप लोगों ने याद रखनी है, ठीक है। ओके, उम्मीद है कि आप लोगों को इस पॉइंट की समझ आ गई होगी। अब पहले आपने 0 लिखा तो x की जगह पे यहां पे 0 आ जाएगा, x की जगह पे 0 आ जाएगा और यहाँ पे 2 में से 0 माइनस करेंगे तो यहाँ पे 2 ही रहेगा। याद रखना इसमें से अभी आपने माइनस करना है, ठीक है। ये जो 2 है, 2 में से हमने यहाँ पे माइनस करना है। 2 माइनस एन यहाँ पे क्या है, एन का मतलब है कि आपने जितनी बॉल, कौन सी बॉल सेलेक्ट कर रहे हैं, 0 कर रहे हैं, 1 कर रहे हैं, 2 कर रहे हैं, 3 कर रहे हैं, ये भी आप लगा सकते हैं, कोई इशू नहीं है। या आप एक्स भी लगा सकते हैं, 2 माइनस एक्स, ठीक है। यहाँ पे एक्स दिया तो आप एक्स लगा लें, तो 2 माइनस 0 तो वो क्या आएगा, 2 ही आएगा ना। तो यहाँ पे मैंने 2 लगाया हुआ है, 2 लगाया हुआ है मैंने, ठीक है। ओके, अब five C zero, five C zero इसको आपने हल करना है कैलकुलेटर पे। कैसे करना है, पहले आप 5 वाला बटन प्रेस करेंगे, फिर आप लोगों को एक बटन नजर आएगा एन सी आर वाला, एन सी आर वाला बटन। अगर तो वो बटन के ऊपर लिखा हुआ है ना तो आप डायरेक्ट वो बटन प्रेस करेंगे। एक थोड़ा सा नीचे लिखा होता है ना, अ, कैलकुलेटर की सरफेस पे, अगर वहां पे लिखा हो तो फिर आपने पहले शिफ्ट वाला बटन प्रेस करना है और वो फिर बटन प्रेस करना है। अगर बटन के ऊपर लिखा हो तो फिर आपने डायरेक्ट वो बटन प्रेस करना है। अगर ब-, अ, कैलकुलेटर की सरफेस पे लिखा हो उस बटन के नीचे, तो फिर आप लोग पहले शिफ्ट वाला बटन प्रेस करेंगे और फिर वो बटन प्रेस करेंगे, तो वो एन सी आर मतलब ये सी वाला बटन आएगा। पहले 5 प्रेस करेंगे, फिर ये एन सी आर वाला जो बटन है जैसे मैंने बताया वो आपने प्रेस करना है, फिर आगे जो दिया हुआ 0 तो वो 0 प्रेस करेंगे। ये करने के बाद आपने आंसर वाला या इक्वल बटन, इक्वल वाला बटन प्रेस करना है, तो आप लोगों के पास ये 1 आंसर आ जाएगा, 1 आंसर आ जाएगा, ठीक है। उम्मीद है कि आप लोगों को इसकी समझ आ गई होगी।
ओके, उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा थ्री सी टू, तो आपने ये कैलकुलेटर पे वैसे ही करना है, थ्री पहले प्रेस करना है, फिर एन सी आर वाला बटन प्रेस करना है, फिर टू प्रेस करना है, तो आपके पास ये आंसर आ जाएगा थ्री। उम्मीद है कि आप लोग इसको समझ गए होंगे। उसके बाद आ जाता है एट सी टू, तो एट सी टू इसको भी आपने वैसे ही करना है, तो वो आ जाएगा ट्वेंटी एट। तो थ्री को वन से मल्टीप्लाई किया थ्री आ जाएगा, और नीचे ट्वेंटी एट है तो वो वैसे का वैसे। एक हमारा आंसर आ गया है, एक हमारा काम हो गया। जो मुश्किल काम था फार्मूले को समझना है, बस फार्मूले पे आप लोगों ने फोकस करना है। अगर फार्मूले की समझ आ गई है ना तो बाकी क्वेश्चन तो कुछ भी नहीं है, ठीक है। बाकी तो आप लोगों ने कैलकुलेट करना है ना, तो कैलकुलेट करना कोई मुश्किल काम नहीं है, आप आसानी के साथ कर लेंगे। उसके बाद आ जाता है वन, तो जहां पे आपने जीरो लिखा था ना वहां पे आप वन पुट करेंगे, और टू में से ये टू दिया हुआ, टू में से वन माइनस करेंगे, यहाँ पे वन आ जाएगा, नीचे टू ही रहेगा, नीचे टोटल ही रहेगा, याद रखना है, ठीक है। तो नीचे एट एट सी टू आएगा, एट सी टू इसको आप कैलकुलेटर की मदद से करेंगे तो वो ट्वेंटी एट ही आएगा, जैसे आप मैंने ऊपर बताया है, जैसे मैंने ऊपर बताया है वैसे ही आएगा, ठीक है, ट्वेंटी एट आ जाएगा। उसके बाद फाइव सी वन है, तो फाइव सी वन आप इसको हल करेंगे ना तो वो फाइव आ जाएगा, और थ्री सी वन है इसको आप करेंगे तो थ्री आ जाएगा, फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टीन आ जाएगा और नीचे ट्वेंटी एट। फिर उसके बाद आगे आ जाएगा टू, तो एक्स की जगह पे यहाँ पे आप टू पुट करेंगे, ये जो एक्स दिया हुआ है एक्स की जगह पे आप ये टू पुट करेंगे, और टू में से टू माइनस करेंगे यहाँ पे जीरो आ जाएगा, और नीचे एट सी टू, तो five C two, five C two इसको आप हल करें, ठीक है, इसकी वैल्यू निकालें तो वो टेन आ जाएगी, और थ्री सी जीरो इसको हल करेंगे तो हमारे पास वन आएगा, तो टेन को वन से मल्टीप्लाई किया टेन आ जाएगा, और नीचे नीचे हमारे पास ये ट्वेंटी एट आ जाएगा, ठीक है, ये मैंने एट लिखा हुआ सॉरी, यहाँ पे ट्वेंटी एट आ जाएगा। अब आपने अगला काम क्या करना है, ये हमारा क्वेश्चन हो चुका है, लेकिन आप लोगों ने एक काम और करना है यहाँ पे, और वो क्या है, वो ये है कि आप लोगों ने जितनी भी आपने ये प्रोबेबिलिटीज निकाली है ना, ये प्रोबेबिलिटीज हैं, ये क्या है, प्रोबेबिलिटीज हैं। अब आपने इन सब का सम निकालना है, प्रोबेबिलिटी का सम निकालना है, मतलब यहाँ पे आप लिखेंगे समेशन प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स, यहाँ पे आप एक्स लगाएंगे, ठीक है। तो ये समेशन इसका मतलब क्या है, जमा करना, मतलब कि जितनी भी आपने तीनों प्रोबेबिलिटी निकाली इन तीनों को आपने जमा करना है। तो कैसे होगा, तीन जमा पंद्रह अठारह और दस अट्ठाईस, ऊपर भी अट्ठाईस आ जाएगा नीचे भी अट्ठाईस आ जाएगा, नीचे अट्ठाईस है ना तो वो अट्ठाईस ही रहेगा, याद रखना है, तीनों के नीचे अट्ठाईस है तो वो नीचे वाला अट्ठाईस ही रहेगा, लेकिन आपने सिर्फ ऊपर वाली वैल्यूज को ऐड करना है तो वो ट्वेंटी एट ही बनेगा। तो ऊपर भी ट्वेंटी एट है, नीचे भी ट्वेंटी एट है, ये दोनों कट जाएंगे, हमारा आंसर वन आएगा। यहां पे हमेशा याद रखना है तमाम प्रोबेबिलिटीज का सम इक्वल वन होता है, याद रखना है। यहाँ पे जितने भी हमने प्रोबेबिलिटीज निकालनी है, जितनी भी आएंगी, ये जो जवाब निकालेंगे इन सबको आपने जमा करना है और हमारा आंसर वन आना चाहिए। अगर तो हमारा आंसर वन आया तो आपका क्वेश्चन करेक्ट होगा, अदरवाइज रॉन्ग होगा, आपने कहीं ना कहीं मिस्टेक की होगी, ठीक है। लिहाजा आप लोगों ने इसको समझ लेना है, इसको इस स्टेप को कर लेना है कि इन तीनों का जो तीन आंसर हमने निकाले हैं इन तीनों को आपने जमा करना है। जमा करने के बाद आपने चेक करना है क्या है कि इनको डिवाइड करने पे आंसर वन आ रहा है या नहीं आ रहा।
ठीक है। तो ये काम आप लोगों ने लाजमी करना है। तो हमारा जो नीचे वाला ये आपने काम लाजमी करना है कि summation probability of x equal to one है, ठीक है, ये आपने यहाँ पे लिखना है। तो ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होगा। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को क्वेश्चन की समझ आ गई होगी। अगर आप लोगों को क्वेश्चन की समझ आई है तो आप लोगों ने वीडियो को लाइक करना है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर देना है और दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर करना ताकि उनको भी इसका फायदा हो जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।